नमश्कार में अप्रिया बिहारी नियूज में आपका स्वागत है चले जानते हैं बिहार के अब तक की बड़ी खबरों को अब इतन भर सकते हैं इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दियेगे वेब लिंग पर जाकर ले सकते हैं होमगार्ट के आश्रतों को भी अब दी जाएगी नौकरी अब होमगार्ट के आश्रतों को भी सरकारी कर्मियों की तरश पर नौकरी मिलने वाली है कि किसको नौकरी मिलेगी और कैसे मिलेगी सारा सब कुछ सपष्ट भी रहने वाला है इस बावत कैबिरेट वभा के प्रधान सचिफ संजे कुमार ने बताया है कि कैबिरेट ने छे प्रस्तावों को स्विकृति दे दी है इसमें आश्रतों को सरकारी नौकरी देने के अलावा अन्यका योजना पर महर लगाई गई है अब हाई स्कूल में पढ़ाएंगे रिटायर सिक्षक जो हाई एक तरफ कई सिक्षक नौकरी की मांग को लेकर बैठे है नहीं दूसरी तरफ बिहार सरकार ने रिटायर सिक्षक को के पक्ष में अपना फैसला सुनाया है जुसके तहट बिहार सिक्षक की तरफ से साजह की गई ताजा जानकारी के नुसार बिहार के रिटायर सिक्षक को अब हाई स्कूल में पढ़ाने का मौका मिलने वाला है प्रतिक्लास 900 रुपए समेट एक महीने में अधिक्तम 22,500 रुपए की राश्य मिलेगी नगर निकायों में होगी अब बंपर भाली क्याबरेट ने नगर निकायों में भाली के लिए नियामवाली की मंजूरी दे दी है जिसके बाद अब नगर निकायों में बंपर बहाली होने वाली है मिलेजियान कारी के नुसार क्याबिनेट की तरफ से मिली मंजूरी के बाद 5000 से अधिक लोगों को नौकरी देने का काम किया जाना है इताही ने अब तो निदीश सरकार बिहार में शेहरी करन को बढ़ावा देने में भी जुट गई है इसके कवायर के तहट बीते दुनों क्याबिनेट ने 170 रहने शेहरी निकायों के गठन को मंजूरी प्रदान की है इन निकायों के तरफ से आप पत्तियों की समय सीमा भी अब खत्मों चुकी है इसके साथ ही ने नगर निकायों में अब न्यूकती निया मवली को भी क्याबिनेट की दुआरा स्विक्रिती प्रदान कर दी गई है जिसके बाद आज से पुलसकर्मियों को टीका देने के लिए विशेश अभियान भी चलाया जाना है जिसके तहट राजधानी पटना की बात करें तो यहाँ पर कुलमिलाकर 18,000 पुलसकर्मियों का रेजिस्ट्रेशन करवाया जा चुका है वाई बीते दिन की बात करें तो कुलमिलाकर 11,000 केंद्रों पर 316 फरंट लाइनर्स ने टीका लगवाने का काम कर दिया है बीते तीन दिनों में 709 फरंट लाइनर्स टीका लगवाने का काम कर चुके हैं दिया यो डॉक्टर स्पी विनाय की माने तो रजिस्टर डॉटी का लेने से बंचुत स्वास्त कर्मियों को 12 फरवरी को टिका देने की विवस्था की गई है। फरवरी में गर्मी पढ़ने लगती है मगर इस साल दिसंबर में ही मौसम रवी के लिए अच्छा रहा है। कानूनों को लेकर अपनी बात रख रहे हैं। किसानों ने कहा है कि सरकार ने कृष्टी कानून को डेर साल तक सगित करने का प्रस्ताव किसान संगचनों को दिया था। लेकिन सरकार के इस प्रस्ताव से हम सहमत नहीं है। किसानों ने कहा किस तरह की बाते करके किसाना अंदोलन को खत्म करने की साज़िश रची जा रही है। रालोसपा के राश्ट्रे महासचे फजल अमाम मलिक ने प्रेस कॉंफरेंस में इस बात की जुआनकारी थी। राजट ने पश्रिम बंगाल चनाव की तैयारी शुरू कर दी है। परियोजनाओ के लिए पैसो की स्विक्रती के इंद्रे परियोजनाओ के लिए पैसो की स्विक्रती दी गई है। परियोजनाओ के लिए के इंद्रे सरकार की तरफ से राशी की मांगी गई थी। प्राइविट स्कूल पर राज़े सरकार ने लिया बड़ा फैसला प्राइविट स्कूलों के बढ़ते मनमानियों को देखते वे भी हर सरकार ने नया फैसला लिया है। सिक्षा के अधिकार के तहट नीजी स्कूल को अनापती प्रमानपत्र तभी मिलेगा जब उन स्कूलों में पढ़ने वाले सिक्षक प्रसिक्षित होंगे। इसके तहट अब नीजी स्कूल को सम्मधता लेने के लिए 10 ट्रेड सिक्षवों की सूची देखनी होगी। इसके शिरुवात पटना जुला सिक्षा कारियाले ने कर दी है, पटना दी यो कारियाले ने सभी प्राइमरी स्कूल के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दी है। इसके साथ ही एक और बदलाव ये किया गया है कि अब 1-3 किलोमीटर के दायरे में एक स्कूल होगा। इसके लिए एक सॉफ्ट्वेर डवलप किया जा रहा है जिससे पूरी विवस्था के निगरानी के जाएगी। हमारे सबे बिहार नियूज यूजर के लिए गुमशूदगी से जुड़ी एक एहम सूचना एक युवक जो की लखी सराई के सलेमपुर गाउं का रहने वाला है जुसका नाम गोलु कुमार है जो 15 साल का है वो गुम हो चुका है आपको बता दे कि अगर ये कहीं मिलता है तो आप दिये गए नंबर पर संपर करने की जरूर कोशिश करें इसका नाम है गोलु कुमार उम्र है 15 साल पिता का नाम है उपेंद्र महतो गाउं है सलेमपुर पोस्ट ओफिस है गाड़ा पुलिस्टेशन है मनिकपुर जिला लखी सराई अगर किसी को भी गोलु का पता तो वो मोबाइल नंबर 9398788107633096519 इन दोनों में से किसी भी एक नंबर पर संपर करके जानकारी दे सकते हैं 12 फरवरी के बाद से दिन और रात में तापमान बढ़ने का अनुमान मौसम विभाग ने अगले तीन दिन के बाद ठंड का असर कम होने की बात कही है अनुमान के अनुसार 12 फरवरी से मौसम सामाने हो जाएगा और गर्मी बढ़ेगी रात और दिन में भी तापमान में बढ़ोतरी होगी इसके अलावा विभाग ने यह भी कहा है कि 10 फरवरी तक दिन में गर्मी और रात में सर्थी होगी विभाका कहना है कि 11 फरवरी से मधिप्रदेश, हत्तसगर और बिहार के तटवर्ती शेत्रों में चक्रवाती हवाओं के सक्रिय होने का अनुमान है जिससे आस्मान में बादल छाने और हलके कोहरे रहने के आसार है जिसका असर बिहार में भी 24 घंटे तक दिखेगा फिलाल बिहार के पटना गया नालंदा छपर और सिवान समेथ सभी हिस्सों में मौसम सुष्क बना हुआ है जिसके साथ ही दिन में तेज धूप रहने के कारण गर्मी का एहसास होता है जबकि तेज हवाओं से रात में तापमान केर जाता है अनिता हसनन्दानी के घर एक नन्हा महमान आया है जुसके तहत अनिता ने एक बेटे को जन्द दिया है जुसके बाद अनिता और रोहित ने अपने पहले बेबी को वेलकम किया है हालाकि आक्ट्रस बीते कई दिनों से मिटर्निटी शूट करती नजर आ रही थी जुसके तहत अनिता ने बताया था कि उन्होंने अपनी प्रेग्नेंसी के दौरान कई फोटो शूट्स किये थे लेकिन कोई प्रेग्नेंसी पीरिड में किये जाने वाले फोटो शूट से उ भार के बावजूद लारा को हराने में कामियाब रहे विराट भारत और इंग्लाइन के बीच पहले मैच का समापन हो गया है वही मैच के खत्म होने के बाद भारती टीम को भले ही हार का सामला करना पड़ा लेकिन भारती टीम के कप्तान और रन मशीन विराट कोहली ने क्र विराट ने इंगलाइन के खिलाफ मंगलवार को खत्म होए पहले टेस्ट में कुल 83 रन बनाए और तीनों फॉर्माट में सरवाधिक रन बनाने के मामले में लारा से आगे निकल गये। के पढ़ाने का फैसला सही है या नहीं अपने जवाब हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएं इसके साथ ही आज के लिए बस इतना हैं बिहार की बड़ी खबरों से अबडेटे टरहने के लिए हमारी यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइक ओन दबाना ना पुले दने बादे